नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में tata motors को डिस्कस करेंगे। tata motors को लेकर के मल्टीपल न्यूज़ ट्रेंड हो रहा है और आपको याद हो जब इसने 860 के लोअर लेवल बनाने के बाद 920 पे आया तो मैंने आपको कहा कि यहाँ से व्यू स्ट्रांग है और अपर साइड के ट्रेंड को लेंगे। यूरोप से एक बड़ी खबर आई, एमएस के जो 1100 के टारगेट थे उसको लेकर के अगेन रिपोर्ट आया और आगे के ट्रेंड को समझे। इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। सबसे पहली खबर इस स्टॉक में जो है वो ये है, इसको थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। Positive news for Tata Motors JLR, जो कि बैकबोन है tata motors का। खबर क्या है? खबर ये है कि यूरोप जो है multi billion euro tariff impose कर दिया है जो भी चाइनीज इलेक्ट्रिक कार है उस पर, जिसका डायरेक्ट बेनिफिट जो है tata motors को होते दिखेगा। उसके अलावा देखेंगे तो जो एमएस है उसने 1100 के टारगेट को इक्वल वेट दिया और इसके साथ जो कुछ पॉइंट्स हैं उसको नोट करें, जहां कहा गया कि individual business are now self sustaining. ऐसा कल के न्यूज में हमने देखा था जहां tata motors ने खुद कहा कि हम खुद को डेट फ्री और जीएलआर को 2025 तक डेट फ्री कर लेंगे। Demerger are next logical step to further empower the biz per management. जो मर्जर हो रहा है, जो डीमर्जर हो रहा है, demerger are next logical step to further empower, जैसे चार अलग सेगमेंट में कंपनी खुद को डीमर्ज कर रही है। एक जो कॉमर्शियल व्हीकल है और एक जो नॉर्मल छोटा व्हीकल, बड़ा व्हीकल, इलेक्ट्रिक व्हीकल और जीएलआर में चार हमने देखा था कि डीमर्जर को लेकर के कंपनी ने बातें कही थी। इसके अलावा मार्केट शेयर को लेकर के, उसके बाद ईवी पेनिट्रेशन को लेकर के ये सभी बातें कही गई हैं। यहाँ देखेंगे tata motors जो है 18,000 करोड़ निवेश करेगा एफ वाई थर्टी तक। ब्रोकरेज जो है वो बुलिश है tata motors पे, आज के वॉल्यूम वन करोड़ के नॉमिनल ही रहे, लेकिन टेक्निकली, टेक्निकली क्या होता है जब भी स्टॉक एक वन साइडेड ट्रेंड में ऐसे जाए फिर एक गिरावट के बाद कंसोलिडेट करके निकले, मतलब ये अगेन एक पहला रेंज जो हमने कहा था कि पहला जो टारगेट इस स्टॉक में दिखेगा वो 1040 का दिखेगा। इसके अलावे 1200 टू 2000 तक के पोटेंशियल टारगेट भी दिख सकता है। बात की जाए कि वीकनेस कहां से आएगी, तो जब तक ये स्टॉक ये वाला लेवल आप देखेंगे यानी 954 को ब्रेकडाउन नहीं करे, स्टॉक बिल्कुल वीक नहीं होने वाला है। Slow and steady upper side के ट्रेंड ही दिखेंगे।